शुरुआत ये बड़ी खबर से जो भोपाल से आ रही है। महिला जनप्रतिनिधियों को ताकतवर बनाने की तैयारी अब सरकार ने कर ली है। महिला प्रतिनिधियों के पति पर अब नकेल कसी जाएगी। पंचायत मंत्री प्रहलाद पटेल ने संकेत दिए हैं, जहां पद है वहीं वही निर्णय लेगा, यानी कि जिसके पास पद होगा वही निर्णय लेगा। सरपंच पति नहीं, पत्नी ही आत्मनिर्भर बनेगी। तो ये बड़ी पहल सरकार की तरफ से, और अब सरकार ने निर्णय भी ले लिया है। महिला जनप्रतिनिधियों की ताकत को अब बढ़ाया जाएगा। महिला जनप्रतिनिधियों के पतियों पर नकेल कसने के लिए सरकार ने तैयारी कर ली है। ये बड़ी खबर भोपाल से। महिला प्रतिनिधियों के पतियों पर अब नकेल कसी जाएगी, पंचायत मंत्री प्रहलाद पटेल ने संकेत दिए। तो जहां पद पर है महिला वही निर्णय लेगी, यानी कि जो महिला पद पर होगी वही निर्णय लेगी। आपको बता दें कि अभी तक सरपंच के निर्णय सरपंच के पति लिया करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। सरपंच पति नहीं बल्कि पत्नी ही आत्मनिर्भर बनेगी।
अधिकारों की बात करें तो एक्चुअल उनको आगे
ये 3 दिन में आप रजिस्ट्रेशन भी उठाकर देख लीजिए, और आप वैसे कोई रहा हो, यदि कोई हमारी बहन सदस्य थी तो उसी को ही उपस्थिति मिली है। और आप विश्वास करिए कि जो हमारी सभाएं होंगी, चाहे वो जिला पंचायत के अध्यक्ष का मामला हो या जनपद का, वहाँ जो प्रतिनिधि है वही जन बैठेगा, दूसरा नहीं बैठेगा।
और एक और बड़ी खबर भोपाल से है, जहां पंचायत में पकड़ मजबूत बनाएगी बीजेपी। त्रिस्तरीय पंचायत के जरिए बीजेपी अब पकड़ बनाने जा रही है। आत्मनिर्भर पंचायत कार्यक्रम में पंचायतों से सुझाव भी मांगे जाएंगे और सुझाव को लेकर सरकार बड़े फैसले लेगी। सुझाव से पंचायतों की समृद्धि का रास्ता निकलेगा। पंचायतों को आत्मनिर्भर बनाने सरकार ने अब प्लान भी तैयार कर लिया है। तो ये बड़ी खबर, एक तरफ सरकार महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए काम कर रही है और अब सरपंच ही फैसला लेंगी। सरपंच पति अब फैसला नहीं लेंगे, सरपंच पत्नियां ही फैसला लेंगी। और इसके अलावा अब सरकार ने पंचायतों को मजबूत करने के लिए भी अब तैयारी शुरू कर दी है। सुझाव को लेकर बड़े फैसले लिए जाएंगे। सुझाव से पंचायतों की समृद्धि का रास्ता भी निकलेगा। पंचायतों को आत्मनिर्भर बनाने सरकार बड़ा प्लान भी तैयार कर चुकी है। और ज्यादा जानकारी के साथ executive editor Manoj Saini ji live हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सीधा उनका रुख करते हैं। मनोज जी, सरकार अब यहां पर नित नए बड़े फैसले ले रही है। यहां पर सरपंच पति नहीं, अब पत्नियां आत्मनिर्भर बनेंगी, वही बड़े फैसले लेंगी। और दूसरी तरफ पंचायत को सुदृढ़ बनाने के लिए, मजबूत बनाने के लिए भी सरकार अब काफी ज्यादा बड़े फैसले ले रही है। क्या वो फैसले हैं और किस तरीके से पंचायतों को मजबूत बनाया जाएगा?
देखिए, पंचायती राज की अवधारणाएं इसलिए हुई थी कि पंचायतों को अधिकार मिले। बाद में 50% की लगभग नगरीय निकाय और पंचायतों में ये कहा गया कि महिलाओं को मौका मिलेगा, तो पंच भी बनी, सरपंच भी बनी, जिला पंचायत अध्यक्ष, जनपद पंचायत की अध्यक्षा सब बनी। लेकिन आप देखते कई जगह से खबरें ऐसी आती, हालांकि सभी जगह ऐसी स्थितियां नहीं है, लेकिन कई जगह से खबरें ऐसी आती कि सरपंच पति होता है, जनपद पंचायत का अध्यक्ष पति होता है, वही पूरी सत्ता को संभालते और पर्दे के पीछे जो रहते हैं वो हो जाते जो पर्दे के आगे रहना चाहिए, यानी जिनके पास पद होता है महिलाएं। लेकिन अब सरकार इस तैयारी में है कि जिसके पास जो पद है वो उस पद का इस्तेमाल करे। जहां जो सरपंच महिला है वो महिला सरपंच ही तय करे, या तो गांव का दबंग या फिर उसका पति या उसका रिश्तेदार, वो महत्वपूर्ण भूमिका में होता है। लेकिन अब सरकार की इस पर और खासकर प्रहलाद पटेल जैसे व्यक्ति के पास में पंचायत राज्य विकास का जो जिम्मा है विभाग का, वो एक बड़े कद्दावर नेता है और बड़े अलग तरह से अपने विभाग को चलाना चाहते।
जी।
इसलिए 3 दिन का जब सम्मेलन अभी हुआ तो इन तमाम सारे मुद्दों पर चर्चा हुई और खुद उन्होंने ये माना है कि अब ये नहीं चलेगा, जिस कुर्सी पर जो बैठा है वही बैठेगा, वही निर्णय लेगा।
जी।
और खासकर महिला यदि आत्मनिर्भर होती है तो महिला आत्मनिर्भर होने से भारतीय जनता पार्टी का जो महिलाओं पर फोकस रहा है, खासकर ग्रामीण महिलाओं पर कई तरह की योजनाएं लेकर आती, लेकिन एक महिला को मजबूत होता देखेंगे तो बाकी महिलाएं भी जुड़ेंगी। तो बहुत अलग रणनीति के साथ बीजेपी आगे बढ़ रही है, सरकार आगे बढ़ रही है।
जी।
इसी तरह आत्मनिर्भर पंचायतों को बनाना, पंचायतों के पास पर्याप्त संसाधन है, वो चाहे तो कुछ अधिकार उनको देकर, जैसे कि खनन है या इस तरह के अधिकार जब मिलते हैं तो वो अपनी पंचायत को आत्मनिर्भर बना सकती है। तो सरकार उस पर भी काम कर रही है और इसीलिए सुझाव मांगे गए अलग अलग तरीके से। जो सुझाव प्राप्त होंगे उन सुझाव पर सरकार बड़ा निर्णय लेगी, बड़े प्लान के साथ आगे बढ़ेगी। यदि पंचायत निर्भर हो जाएगी तो गांव निर्भर होंगे, गांव का विकास होगा और गांव का विकास होगा तो कहते भी हैं कि भारत तो गांव में बसता है और गांव मजबूत होंगे तो फिर ये परिकल्पना जो गांधी की परिकल्पना रही है वो भी दिखाई देगी।
बिल्कुल
लेकिन निश्चित रूप से महिलाओं को पावरफुल या ताकतवर बनाने की तैयारी है।
बिल्कुल, और यहां पर सरकार द्वारा बड़े फैसले भी लिए जा रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मनोज जी, तमाम जानकारी हम तक साझा करने के लिए।